नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है उनतीस दिसंबर गुरुवार दोपहर सवा तीन बजे राजस्थान की पंद्रह बड़ी खबरें। सबसे पहले एक नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। राजस्थान में बारिश का अलर्ट, सर्दी और बढ़ेगी। एक बार फिर सत्तारूढ़ पार्टी के विधायकों के निशाने पर नौकरशाह। पंजाब सीएम एक रात bikaner में गुजारने के बाद जोधपुर के लिए रवाना। राहुल गांधी की सुरक्षा में चूक की शिकायत पर सीआरपीएफ का जवाब, वे खुद ही कर रहे नियमों का उल्लंघन। और चुनाव आयोग ने तैयार किया रिमोट वोटिंग सिस्टम। और अब खबरें विस्तार से। नए वेदर सिस्टम बनने से राजस्थान में आज मौसम बदला है। गंगानगर, bikaner, चूरू, हनुमानगढ़, सीकर, झुंझुनू में आसमान में बादल छाए हुए हैं। इससे कई शहरों में रात का तापमान छह डिग्री सेल्सियस तक बढ़ गया है। लोगों को सर्दी से राहत मिली है, लेकिन एक दो दिन बाद से सर्दी का दौर फिर से तेज होगा। इधर मौसम विशेषज्ञों के अनुसार गंगानगर, हनुमानगढ़ में गुरुवार को कहीं कहीं हल्की बारिश भी हो सकती है। नए वेस्टर्न डिस्टर्बेंस का असर आज और कल दिन तक रह सकता है। इसके बाद अब इकतीस दिसंबर से कड़ाके की ठंड अपने तेवर दिखाएगी। साल 2022 की शुरुआत से ही नौकरशाहों और कांग्रेस के जनप्रतिनिधियों के बीच शुरू हुआ टकराव का मामला साल के जाते जाते भी शांत नहीं हुआ। बिरला सभागार में बुधवार को बजट पर सुझाव के लिए बुलाए गए कांग्रेस का अधिवेशन में कांग्रेस के कई विधायकों और पार्टी नेताओं ने मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और प्रदेश प्रभारी सुखजिंदर सिंह रंधावा के सामने नौकरशाही के हावी होने और काम में अड़चनों को लेकर जमकर आरोप लगाए। कांग्रेस के जनप्रतिनिधियों की ओर से नौकरशाही को लेकर उठाए गए सवालों के बाद ये साफ जाहिर है कि आने वाले साल में भी खींचतान बरकरार रहने के आसार हैं। पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान नया साल राजस्थान के जोधपुर में मनाएंगे। वे बुधवार शाम पंजाब से bikaner पहुंचे और यहां एक होटल में रात गुजारने के बाद सुबह जोधपुर के लिए रवाना हो गए। इस दौरान मान ने bikaner के सांसद अर्जुन राम मेघवाल के साथ अपने घनिष्ठ संबंधों के बारे में बताया। हालांकि उन्होंने मीडिया से किसी तरह की बातचीत नहीं की। पंजाब सीएम बुधवार शाम को bikaner पहुंचे थे। यहां लक्ष्मी निवास होटल में उन्होंने कुछ लोगों से सामान्य मुलाकात की। आम आदमी पार्टी से जुड़े कार्यकर्ताओं से भी मान ने मुलाकात करके राजस्थान में पार्टी की गतिविधियों के बारे में जानकारी ली। भारत जोड़ो यात्रा के दौरान राहुल गांधी की सुरक्षा में चूक के मामले को कांग्रेस ने जोर शोर से उठाया है। एक दिन पहले पार्टी नेता केसी वेणुगोपाल ने इसे लेकर केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह को चिट्ठी लिखकर सुरक्षा चूक मामले की शिकायत की थी। अब इसे लेकर केंद्रीय रिजर्व सुरक्षा बल का जवाब आया है। सीआरपीएफ ने कहा कि राहुल गांधी की सुरक्षा को लेकर जो गाइडलाइंस जारी की गई है, उन्हें खुद राहुल गांधी की तरफ से तोड़ा गया है। राहुल को इन सुरक्षा उल्लंघनों की जानकारी समय समय पर दी जाती रही है। चुनाव आयोग ने घरेलू प्रवासी वोटर्स के लिए रिमोट वोटिंग सिस्टम डेवलप कर दिया है। गुरुवार को चुनाव आयोग ने इसकी घोषणा की। रिमोट इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन की मदद से अब देश में ही घर से दूर रहने वाले वोटर्स अपने राज्य के चुनाव में वोट डाल सकेंगे। आयोग 16 जनवरी को सभी राजनीतिक दलों को इसका लाइव डेमोन्स्ट्रेशन देगा। मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार ने कहा कि चुनावी लोकतंत्र में इनकी भागीदारी को मजबूत करने के लिए रिमोट वोटिंग एक क्रांतिकारी बदलाव होगा। पब्लिक सेक्टर की मदद से बनाई गई मल्टी कॉन्स्टिट्यूएंसी रिमोट ईवीएम पर सिंगल रिमोट पोलिंग बूथ से बहत्तर निर्वाचन क्षेत्रों को संभाल सकती है।
डूंगरपुर जिला विधिक सेवा प्राधिकरण सचिव ने नया हॉस्पिटल के सामने एवं उदयपुर रोड रेलवे पुलिया के पास स्थित रैन बसेरों का आकस्मिक निरीक्षण किया। साथ ही सर्दी में खुले आसमान के नीचे सो रहे चार व्यक्तियों को निकटवर्ती रैन बसेरों की जानकारी देकर जिला विधिक सेवा प्राधिकरण के उपयोग में आ रहे वाहन से स्वयं ले जाकर वहां पहुंचाया। खुले आसमान के नीचे सो रहे व्यक्तियों ने उन्हें बताया कि आधार कार्ड नहीं होने से उन्हें रैन बसेरे में प्रवेश नहीं दिया गया। सचिव ने केयर टेकर को निर्देश दिए कि रैन बसेरे में ऐसी बाध्यता लागू नहीं करे। राजस्थान की गहलोत सरकार के डिस्कॉम प्रबंधन की लापरवाही से प्रदेश के ढाई लाख से ज्यादा घरों में बिजली कनेक्शन के लिए केंद्र सरकार से मिला 1022 करोड़ रुपए का बजट लैप्स हो गया। bikaner जिले के नोखा से भाजपा विधायक बिहारी लाल बिश्नोई की शिकायत के बाद केंद्र सरकार की जांच में इसका खुलासा हुआ है। विधायक बिश्नोई ने इसे गांव ढाणी के किसानों के साथ धोखा करार दिया है, जबकि बिजली मंत्री भंवर सिंह भाटी का कहना है कि केंद्र से दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना सौभाग्य का समय एक साल और बढ़ाने की मांग की गई है। केंद्र ने 26 जुलाई 2021 को ये बजट दिया था। इससे दिसंबर 2021 तक काम पूरा करने की शर्त रखी गई थी। राजस्थान में नकल का सबसे बड़ा गिरोह जालोर जिले में है। जालोर में चितलवाना और सांचौर तहसील में इनका गढ़ है। बीते पांच साल में नकल के आरोप में पकड़े गए अधिकांश सरगना चितलवाना के ही है। नेहर क्षेत्र में जीरे के लिए प्रसिद्ध चितलवाना की धरती की पहचान को अब नकलची बदनाम कर रहे हैं। यहाँ कई गांवों में नकल गिरोह के तार जुड़े हुए हैं। सूत्रों के अनुसार बीते एक दशक में कई अभ्यर्थी इन गिरोह के जरिए नौकरी हथिया चुके हैं। वे प्रदेश भर में इलाके को बदनाम कर रहे हैं। लंबे समय से सुस्त पड़ा राजस्थान का जीव जंतु कल्याण बोर्ड अब एक्टिव मोड में आ गया है। पिछले कुछ समय से पालतू जानवरों को यातना देने के कई मामले सामने आने के बाद बोर्ड अब प्रदेश के सभी जिलों में अपने सदस्यों की नियुक्ति कर रहा है। साथ ही पेट्स शॉप का रजिस्ट्रेशन भी अनिवार्य कर रहा है। तकरीबन आठ जिलों में सदस्यों का चयन किया जा चुका है और शेष जिलों में नए साल के पहले माह यानी जनवरी में ये प्रक्रिया पूरी कर ली जाएगी। एक और जहां शिक्षा विभाग ने स्कूलों में शीतकालीन अवकाश घोषित किया हुआ है, वहीं झुंझुनू जिले में इन आदेशों की धज्जियां उड़ाई जा रही है। शहर व ग्रामीण इलाकों में कई स्कूल खुले हैं। शहर के अधिकांश निजी स्कूलों में पढ़ाई करवाई जा रही है। इस कड़ाके की ठंड में छोटे छोटे बच्चों को स्कूल बुलाया जा रहा है, जिसके चलते विद्यार्थी सुबह ठंड में कांपते स्कूलों में पहुंच रहे हैं। बच्चों को भीषण सर्दी में परेशानी झेलनी पड़ रही है। अभिभावकों का कहना है कि सरकारी आदेशों के बावजूद भी निजी स्कूलों में छुट्टियां नहीं की गई। केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण तथा युवा कार्यक्रम एवं खेल मंत्री अनुराग ठाकुर जैसलमेर में नए साल का स्वागत करेंगे। वे 31 दिसंबर की शाम जैसलमेर के रेगिस्तान में बिताएंगे। जैसलमेर में न्यू ईयर सेलिब्रेशन करेंगे। गौरतलब है कि अनुराग ठाकुर उनतीस दिसंबर को जोधपुर आएंगे। केंद्रीय मंत्री सुबह ग्यारह पचपन पर जोधपुर पहुंचेंगे। वे जोधपुर में किसी स्थानीय कार्यक्रम में हिस्सा लेंगे और रात्रि विश्राम जोधपुर में ही करेंगे। केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण मंत्री तीस दिसंबर को सुबह नौ बजे जोधपुर से सड़क मार्ग जैसलमेर के लिए रवाना होंगे। वे तीस व इकतीस दिसंबर जैसलमेर में ही रुकेंगे।
केंद्र सरकार ने पिछले दिनों के 80 करोड़ से ज़्यादा राशन कार्ड धारकों को नए साल में खुशियों की सौगात दी थी। केंद्र सरकार ने 2023 में राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के तहत मुफ़्त अनाज बांटने का ऐलान किया है। इससे पहले साल 2020 से अब तक प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत मुफ़्त राशन बांटा जा रहा था। कोरोना काल से ही ये सेवा इक्यासी करोड़ तीन लाख लोगों को मुफ़्त में मिल रही है। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत उन लोगों को भी राशन फ्री में मिल रहा था जिनके पास राशन कार्ड नहीं था, लेकिन राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के तहत अब गरीब राशन कार्ड धारकों को ही मुफ़्त में गेहूँ चावल दिया जाएगा। नाथद्वारा के श्रीनाथ जी मंदिर में गुरुवार को अंबानी परिवार चवरी व पलना का मनोरथ करेगा। इसको लेकर मंदिर परिसर में बड़े स्तर पर तैयारियाँ पूरी कर दी गई है। इससे पहले मुकेश अंबानी के बेटे अनंत अंबानी सुबह अपनी मंगेतर वैभवी के साथ पहुँचे। रिलायंस समूह के परिवार के सदस्य आज मंदिर में राजभोग झांकी सहित मनोरथ झांकी के दर्शन करेंगे। ये मनोरथ झांकी अंबानी परिवार में नए मेहमान के आने की खुशी में किया जा रहा है। अंबानी परिवार ने आदिवासी भाइयों को भी भोजन का पहला न्योता भेजा है। अंबानी परिवार घरों में मिठाइयाँ भेजेगा। बांसवाड़ा में रतलाम हाईवे पर nuclear power corporation of India limited का निर्माण में बाधा डालने के आरोपी पूर्व राज्य मंत्री दलीचंद्र मईड़ा सहित दो जनों को पुलिस ने गिरफ़्तार कर न्यायालय में पेश किया, जहाँ से उन्हें जमानत पर छोड़ा गया। पूर्व राज्य मंत्री पर मांगों को मनवाने के लिए लोगों की भीड़ जुटाकर निर्माण कार्य को रुकवाने जैसे आरोप हैं। मामले में पुलिस पहले भी दो जनों को गिरफ़्तार कर चुकी है। मामला अंबापुरा थाने का है। शिकायत में बताया गया है कि डेयरी बस स्टैंड के समीप प्लांट की चार दीवारी का निर्माण कार्य चल रहा था। तभी आरोपी पूर्व राज्य मंत्री मईड़ा और रंगलाल मईड़ा के नेतृत्व में करीब पचास आदमी टेंट लगाकर धरने पर बैठ गए। राजसमंद ज़िले के लोगों एवं पर्यटकों को एक जनवरी को नए साल के दो तोहफे मिलेंगे। रूठी रानी महल में जिपलाइन एडवेंचर शुरू होगा। साथ ही कुंभलगढ़ में जंगल सफारी के शौकीन एडवांस ऑनलाइन बुकिंग करा सकेंगे। इसके लिए वन विभाग की ओर से पूरी तैयारी कर ली गई है। कार्मिकों को प्रशिक्षण और सेफ्टी उपकरण आदि की भी खरीद कर ली गई है। कुंभलगढ़ में जंगल सफारी के लिए ई मित्र से भी होगी बुकिंग। राजसमंद के कुंभलगढ़ के वन्य जीव अभ्यारण्य में जंगल सफारी करने के लिए आने वाले पर्यटक एक जनवरी से एडवांस जिप्सी सफारी की बुकिंग करा सकेंगे। तो फ़िलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।